देशपर में गणेश चतुर्थी की धूम है, हर तरव गणपती बपा मोर्या के जयकारी लगाए जा रही हैं। ऐसे में हम आपको एक खास बात बताने वाले हैं। हिंदु धर्म में अकसर रिद्धी, सिध्धी और शुबलाब को एक साथ पढ़ा और लिखा जाता है। लेकिन क्या आप इन दोनों का अर्थ जानते हैं? क्या आप ये जानते हैं कि इन दोनों का गणपती बपा से क्या संबंध है? कई लोग ये बात नहीं जानते कि रिद्धी, सिध्धी और शुबलाब केवल ये शब्द ही नहीं बलकि गणपती बपा की परिवार वाले हैं। पर कैसे? तो चलिए आज की गणेश चतुर्थी स्पेशल वीडियो में जानते हैं कि रिद्धी, सिध्धी और शुबलाब कौन है और हिंदू धर्म में इनका क्या महत्व है? इसके लिए लोकलिटी ने काशी के जोतिशाचारे पंडित संजय उपाध्याय से खास बाचीत की हैं। उन्होंने क्या कहा? सुनिये। रिद्धी, सिध्धी गणेश जी की पत्निया हैं और शुबलाब उनके बेटे। पर क्या आप ये जानते हैं कि उनकी पूजा करने से कैसा लाब मिलता है? अगर नहीं तो आपको ये भी बता देते हैं। इनकी पूजा करने से गणेश जी के साथ जो है, रिद्धी की पूजा करने से हमको ज्यान मिलेगा, हमको सरस्वती की प्राप्ती होगी। गणेश जी के साथ सिद्धी की पूजा करने से हमको धनधान प्राप्त होगा, सुबता प्राप्त होगी। और इनके पूत्र सुबह और लाप है, वो सुबता भी देंगे, लाप भी देंगे, और जीवन में आने वाली समस्याओं और कष्ट को दूर करके हमको जो एक नया जीवन जीते हैं। इसलिए रिद्धी और सिद्धी दोनों पत्नियों की पूजा गड़ेशी के साथ करने हैं।